नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि Programmer की लाइफ कैसी होती है, क्योंकि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे ये पूछा था कि भैया आप इस पर वीडियो बनाइए कि Programmer की लाइफ कैसी होती है। तो आज की ये वीडियो उसी पर है। देखिए, Programmer की लाइफ काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस होती है, उसको फास्ट लर्नर बनना पड़ता है, क्योंकि हर रोज़ आपके एक नई लैंग्वेज आ जाती है और उसको लैंग्वेज को उसको पढ़ करके आपको प्रोग्राम अपना कोड करना पड़ता है। तो इस तरीके से जो प्रोग्रामिंग Programmer की जो लाइफ होती है वो काफ़ी ज़्यादा चैलेंज से भरी हुई होती है। फॉर एग्जांपल, अगर आप लोग के पास कोई मेडिकल का सॉफ्टवेयर बनाने के लिए आ गया तो फिर आपको थोड़ी सी बायोलॉजी की भी नॉलेज आपको रखनी पड़ जाती है। तो इस तरीके से जो Programmer की जो लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस होती है। लेकिन अगर आप में एक हैबिट अगर विकसित अगर आप लोग कर लेते हैं तो फिर इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। वन बाय वन करके आप उन्नति कर ही जाते हैं इस इंडस्ट्री में। अगर मैं पहले नंबर की बात करूं तो सोशल इश्यूज़ में आपका Programmer एज अ Programmer आपको क्या झेलना पड़ता है। तो कभी कभी जब कंपनी ग्रोथ स्टेज में अपना होती है तो वो आपसे काफ़ी ज़्यादा काम कराती है। हो सकता है वो सैटरडे को हो या फिर वो संडे को भी हो। तो इसमें सोशल इशू के तौर पे आपको समय नहीं मिलता आपके फैमिली के लिए एट the starting में। लेकिन एक बार अगर आपकी कंपनी या फिर कंपनी अच्छी है तो फिर आपको सैटरडे संडे नॉर्मल रूप से छुट्टी मिलती है। लेकिन फिर जो ये सॉफ्टवेयर मार्केट है, क्योंकि पूरे जो आउटसोर्सिंग का काम होता है एज अ software engineer, उन लोगों को बाहर से काम आता है, तो उस बाहर के काम करने के लिए उसमें टाइम लिमिटेड भी होता है। तो इस तरीके से अगर आप Programmer बनते हैं, कंपनी अच्छी है तो आपको छुट्टी तो मिल जाएगा, लेकिन अगर कंपनी अगर अपनी स्टार्टिंग फेज़ में है तो आप ये मत सोचिए कि आपको सैटरडे और संडे को भी छुट्टी मिलेगी और इसकी वजह से आप अपने फैमिली को भी हो सकता है कि समय ना दें। लेकिन अगर आप लोग किसी अच्छे कंपनी में चल जाते हैं तो वो बेशक आपको समय देती है और हॉलीडे पे भी समय देती है। इसके साथ साथ कि अगर मान के चलिए कि अगर आप एक software engineer हैं तो आप अगर किसी हॉलीडे में भी हैं तो आपको अपने घर पे उसको काम करना ही पड़ता है और आपसे कंपनी कांटेक्ट कर लेती है, यानी कि घर रहने पे भी आपको काम ना कुछ ना कुछ करना पड़ जाता है एज अ software engineer. लेकिन अगर आप लोगों का कोई अगर मैनेजमेंट स्किल अच्छा है तो आप लोग ऑटोमेटिक किसी भी तरीके से मैनेज करके अपने फैमिली को टाइम दे सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन एज अ Programmer ये फील्ड काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस है और इसमें आपको कंटिन्यूअस लर्निंग करना ही पड़ता है। अगर मैं एज अ फ्रेशर की बात करूं तो जो लोग फ्रेशर पहले ही कंपनी में जाते हैं तो उन लोगों से काफ़ी ज़्यादा काम करवाया जाता है और उनको वो चीज़ दिया जाता है कि फॉर एग्जांपल अगर आपने सी और सी प्लस प्लस की पूरी की पूरी आपका मजबूत है तो वो आपको ये सी प्लस प्लस का नहीं देखेंगे, वो आपसे यही रिक्वायरमेंट करेंगे कि उनको कौन सा काम चाहिए। तो आपको हो सकता है पाइथन पकड़ा दें या फिर हो सकता है आपको जावा स्क्रिप्ट पकड़ा दें। अब उसको आपको एक सप्ताह या फिर दो से तीन दिन में पूरा का पूरा उस लैंग्वेज को सीख करके समझ करके आपको उसमें प्रोजेक्ट बनाना होता है। तो इस तरीके से इस फील्ड में आपको फास्ट लर्निंग की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और इसी तरीके से आपको आगे भी कोई अगर प्रोग्राम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है तो आपको मिल सकता है लर्निंग के लिए। अब उसको आप लोग को पढ़ करके कितना जल्दी आप उसको कैच कर पाते हैं, फिर उसको पढ़ करके आप लोग को काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रामिंग और कोड करना पड़ता है आगे चल करके। तो इस तरीके से आप लोग को इस फील्ड में आपको फास्ट लर्निंग और कंटिन्यूअस लर्निंग करना ही पड़ता है, क्योंकि टेक्नोलॉजी है वो डायरेक्ट अमेरिका या फिर चाइना या फिर जापान से विकसित होती है और उन टेक्नोलॉजी के बारे में आपको हमेशा अपडेट होना पड़ता है और उन टेक्नोलॉजी के बारे में जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है नई नई, उसको आपको सीख करके फिर से आपको कोई ना कोई कोड लिखना पड़ता है। तो ये जो एक सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री है वो आपको कंटिन्यूअस प्रोग्रामिंग आपको लर्न करना ही पड़ता है। आप जितने ही लर्नर हैं उतना ही ये फील्ड आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। इसके तहत जो लोग आई I T या फिर एन आई टीज़ में पढ़ते हैं तो उन लोगों को फर्स्ट ईयर से ही सी, सी प्लस प्लस या जावा, इनमें से कोई भी एक आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में मास्टर करा दिया जाता है। और यही कोई एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कोई भी स्टूडेंट चार साल या फिर तीन साल पढ़ते हैं और फिर जा कर के वो उसी में अपना अपग्रेड करते करते वो अपना कोडिंग राउंड निकाल करके जब भी किसी कंपनी में जाते हैं तो उनको सिंपल अगर कोई अनदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की भी रिक्वायरमेंट है तो वो लोग तुरंत सीख लेते हैं, क्योंकि जितना भी लॉजिक होता है, चाहे वो डाटा स्ट्रक्चर का हो या फिर एल्गोरिदम का हो, वो सब में सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में एक ही होता है। अगर कोई डिफरेंट होता है तो सिर्फ और सिर्फ उसके सिंटैक्स डिफरेंट होता है। तो इस तरीके से अगर आपका एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अगर आप मास्टर कर लिए हैं तो फिर आगे आपको चल करके कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। इस तरीके से आप कोई भी लैंग्वेज को एडॉप्ट फास्ट तरीके से कर पाते हैं और इससे आप कंपनी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय तक काम कर पाते हैं। अगर मैं अच्छी अच्छी कंपनी के वर्क इन्वायरमेंट की बात करूं तो अच्छी अच्छी कंपनी का वर्क इन्वायरमेंट में आपको उसमें कैंटीन भी होता है, उसके साथ साथ में आपको जिम भी होता है। तो अगर आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम अगर आती है तो उसमें आपका मेडिकल इंश्योरेंस भी होता है, क्योंकि आपको सात से लेकर के आठ घंटे तक कंप्यूटर के सामने बैठना ही पड़ता है, क्लाइंट से बात करना ही पड़ता है, प्लस में आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स भी अच्छी होनी चाहिए। तो इसके साथ साथ जब आप इतने आवर्स काम करते हैं तो बेशक है कि आपके शरीर को कुछ ना कुछ काम चाहिए, क्योंकि जो शरीर का जो इंसान का जो शरीर बना हुआ होता है वो बैठने के लिए नहीं बना होता है, वो काम करने के लिए, वो चलते रहने के लिए बना हुआ है। तो इसकी वजह से अच्छे अच्छे कंपनी जो होते हैं उसमें आपका जिम भी होता है, उसमें आपका कैंटीन भी होता है, उसमें आपका अच्छी एक कल्चर को भी विकसित किया जाता है एट the starting से, जैसे कि विप्रो हो गया, टी सी एस हो गया, ओरेकल हो गया। तो इस तरीके का उसमें आपको कल्चर मिलता है, इन्वायरमेंट मिलता है, ताकि आपको इससे कोई टेंशन ना हो प्रोग्रामिंग करने से। क्योंकि जब आप प्रोग्रामिंग करना स्टार्ट करते हैं और छः से आठ घंटा एक ही कंप्यूटर या फिर डेस्कटॉप पे बैठते हैं तो इससे जो ब्लड प्रेशर होता है वो अनबैलेंस हो जाता है। कभी आपका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, कभी ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। तो टाइम टू टाइम उसमें भी आप लोगों को एक तरीके से आपका जिम होता है, आपको बाहर जा सकते हैं, कैंटीन होता है, उसमें आप लोग खा सकते हैं, म्यूजिक सुन सकते हैं। तो इस तरीके की पूरी की पूरी व्यवस्था होती है। और यहाँ तक कि अच्छे अच्छे जो सॉफ्टवेयर कंपनी वहाँ होती है उसमें आप लोग को इतना टेंशन लेने की भी कोई ज़रूरत नहीं होती। उसमें आप अगर खड़े होकर काम करना चाहते हैं तो खड़े होकर के काम कर सकते हैं, एकांत अगर काम करना चाहते हैं तो उसमें आप एकांत भी काम कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो इस इंडस्ट्री में आपको टीम वर्क भी आना ज़रूरी है। अगर टीम वर्क अगर आपके पास नहीं है तो आपको इसको अभी से ही डेवलप करना चाहिए, ये मैं मानता हूँ, क्योंकि टीम वर्क काफ़ी ज़्यादा सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में यूज होता है, क्योंकि कोई भी एक प्रोजेक्ट आता है उसको चार से पाँच लोगों में बांट दिया जाता है और then उसके बाद में टीम वर्क के ज़रिए वो लोग किसी प्रोजेक्ट को फाइनल करते हैं। उसके साथ साथ मैं एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि कोई भी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में कोडिंग डायरेक्ट कोडिंग ही नहीं स्टार्ट किया जाता है। अगर कोई भी प्रोजेक्ट मिलता मिलता है तो उसका पूरा का पूरा डाटा स्ट्रक्चर बनाया जाता है, उसका पूरा का पूरा एल्गोरिदम बनाया जाता है। तब जब सारा चीज़ ये सब कंप्लीट हो जाता है with the help of team work and with the help of meeting, bar bar meeting करके टीम वर्क करते जिस डिसीजन पे निकलते हैं, और वो लोग अगर डाटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिदम उस किसी भी प्रोजेक्ट का बना लेते हैं तो फिर उसके बाद में कोई लैंग्वेज सिलेक्ट होता है कि आप आपको इसको जावा पे बनाना है या फिर सी प्लस प्लस पे बनाना है, और फाइनल अंत में एक समय पर सिर्फ और सिर्फ कोडिंग होती है और वो भी कोडिंग आपका डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है पांच लोगों में। कोई आपका ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस डिज़ाइन करता है तो कोई उसका बैकएंड तैयार करता है, कोई उसका फ्रंट एंड तैयार करता है। तो इस तरीके से एज ए एक टीम वर्क में आपको ये काम होता है। उसके साथ में अगर आपको बात करूँ तो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में कभी कभी काम नहीं होता है, तो आपको इंटरनेट आप कोई भी चीज़ नया एक्सप्लोर कर सकते हैं, कोई भी आप स्किल अपना इम्प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि इंटरनेट वहाँ पे लिमिटेड होता है नॉर्मली। और अगर मैं एक सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री की बात करूं तो मान लीजिए कि कोई भी एक सॉफ्टवेयर एक टीम ने बनाया, तो फिर उसका बात आता है मेंटेनेंस पे। मेंटेनेंस खर्च क्या होता है कि चुपचाप से फायरवॉल को एक्टिवेट कर दिया जाता है और फायरवॉल को एक्टिवेट करने से जिस क्लाइंट के पास वो सॉफ्टवेयर होता है उसका अपडेट या फिर वो अच्छे तरीके से काम नहीं करता। इस तरीके से कोई भी क्लाइंट अपना सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री या फिर सॉफ्टवेयर कंपनी को मेंटेनेंस के लिए पैसा देता है। मेंटेनेंस के लिए क्योंकि फॉर एग्जांपल क्योंकि नए नए हैकर आते हैं और वो लोग किसी भी प्रोग्राम को क्रैक कर लेते कर ले जाते हैं, तो उसके लिए मेंटेनेंस चार्जेस भी होता है। उस मेंटेनेंस चार्जेस के लिए भी आपको नए नई टेक्नोलॉजी की स्टडी करके थोड़ा ना थोड़ा उसमें improvement with the help of update के जरिए आपको भेजना पड़ता है, ताकि जो आपने सॉफ्टवेयर बना के क्लाइंट को दिया हुआ है वो अच्छा से स्मूथली से रन करता जाए। क्योंकि आपके जो चिप हैं वो भी अपग्रेड हो रहे हैं, सॉफ्टवेयर और एल्गोरिदम के साथ साथ टेक्नोलॉजी भी अपग्रेड हो रही है। तो एज अ मेंटेनेंस के लिए आपको ये भी वर्क मिलता है और नए नए टेक्नोलॉजी के बारे में आपको सीख करके उसको आपको इम्प्लीमेंट करना ही पड़ता है। अगर मैं लाइफ स्टाइल के बारे में, इसके software engineer के अगर लाइफ स्टाइल के बारे में बात करूं तो अगर आप लोग सॉफ्टवेयर में मास्टर हो जाते हैं तो फिर आप लोग को फॉर एग्जांपल अमेरिका की आपको ट्रिप मिल जाती है, फिर से उसके बाद में सिंगापुर की ट्रिप मिल जाती है। तो इस तरीके से घूमने का इसमें काफ़ी ज़्यादा मौका मिलता है। और अगर कंपनी अच्छी है तो, अगर कंपनी आपकी स्टार्टिंग फेज़ में है तो फिर तो आप समझ लीजिए कि आपको काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ेगा और कंपनी वाले आपसे काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क भी करवाएंगे। तो अगर आप हार्ड वर्क करने वाले हैं तो फिर आपके लिए ये इंडस्ट्री काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी। और जहाँ तक अगर मैं पैसे की बात करूँ तो अगर आपकी डाटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम और किसी लैंग्वेज पे कमांड आ जाती है तो इसके साथ साथ आप लोग कंपनी तो ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन कंपनी ज्वाइन करने के साथ साथ आप लोग फ्रीलांसिंग भी कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि एज अ जो student I I T N I T में पढ़ते हैं वो लोग अपना फ्रीलांसिंग का वेबसाइट इस समय ही बना लेते हैं और जैसे कि फाइवर हो गया, अपवर्क हो गया, इस तरीके पे अपना काम कर लेते हैं और उस पर अकाउंट बनाने के साथ साथ वहाँ पे अपने डिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं कि मुझे ये ये लैंग्वेज आता है। अगर कोई काम आता है तो फाइवर या फिर अपवर्क आपको ऑटोमेटिक हायर कर लेती है और आपको ऑटोमेटिक प्रोजेक्ट मिलना स्टार्ट हो जाता है। तो जितने भी स्टार्टअप जो कंपनियां होती हैं वो आउट आउटसोर्सिंग की जो काम होती हैं वो इसी तरीके से करती हैं और किसी भी विदेश की कंपनी से या फिर विदेश की जो भी कस्टमर होते हैं उनसे कोई प्रोजेक्ट ले लेते हैं और इस तरीके से वो काम करते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास कोई कंपनी हो, कंपनी ही होना चाहिए, आप घर बैठे भी एज अ Programmer आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं और काम कर सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। अगर आप लोगों ने बी सी ए किया हुआ है या फिर B S C I T या फिर B S C in computer science किया हुआ है, तो अगर आप लोग का कंप्यूटर फील्ड में इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर फील्ड एक ऐसा फील्ड है जिसमें आपको चैन नहीं मिलने वाला। इसका मतलब यह है कि अगर मान लीजिए कि कोई भी सब्जेक्ट आपको अच्छा नहीं लगता है तो वो आपको बोरिंग भी लगती है। तो अगर आपको कंप्यूटर कोडिंग अगर पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, अगर आप इसका स्कोप देख पाते हैं और इसको आप अपने आप से रिलेट कर पाते हैं और कोडिंग करने में आप बोरिंग नहीं होते हैं और कोई भी नया चीज़ सीखने में आप बोर नहीं होते हैं, तो फिर ये आपके लिए इंडस्ट्री काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इसमें आप लोग को लाइफ लॉन्ग लर्नर बनना बनना ही पड़ता है, जिसके ज़रिए आप लोग नए नए प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सीखते हैं, नए नए टेक्नोलॉजी के बारे में सीखते हैं। तो अगर इस तरीके के आपके पास एटीट्यूड है तो फिर ये आपके लिए सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री काफ़ी अच्छा है। और अगर इस तरीके का एटीट्यूड नहीं है, जो बहुत ही कम ही लोगों में होता है, तो फिर मैं ये डायरेक्ट बोलूँगा कि ये इंडस्ट्री आप लोग के लिए नहीं है, क्योंकि इसमें आपको ऐसा लगेगा कि आपको ज़्यादा काम करवाया जा रहा है, लेकिन ज़्यादा काम अगर आप में इंटरेस्ट ही नहीं है और अगर आप लोग ज़्यादा काम करेंगे तो वो बोरिंग लगेगा ही लगेगा। अगर आप लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग इसमें कितना भी काम करें, चाहे चौदह घंटे या फिर पंद्रह घंटे, कोई भी प्रॉब्लम आपके ऊपर नहीं पड़ने वाला है। तो अगर आप लोग फास्ट लर्नर हैं और अगर आप लोग कंटिन्यूअस लर्न करते हैं, अगर आप क्यूरियस पर्सन हैं, तो फिर से सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री से अच्छा कुछ नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम यही भी है कि इसका कुछ आपका प्रॉस भी है, कॉन्स भी है, जो मैंने आपसे डिस्कस कर दिया है। और इससे और इसके रिलेटेड आप लोग और भी वीडियोस देख सकते हैं, अच्छे अच्छे वीडियोस यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, उनको भी आप लोग जाके फाइंड आउट कर सकते हैं कि Programmer की लाइफ कैसी होती है। अगर इस वीडियो में मुझसे कोई भी डिटेल मिस हो गया है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, और ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट करके बताइए। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि जब आप लोग लाइक करते हैं तो यूट्यूब के एल्गोरिदम से जो मेरा चैनल है वो ज़्यादा बूस्ट हो जाता है और इस तरीके से मेरी बात और लोगों के पास पहुंच जाती है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो में। Thank you so much and good bye.